भारत माता की भारत माता की इभुमे शासा शौर्य त्यागा तपस सेवा विद्या संस्कृति इतिहासा परंपरे गलिगे हेश्रु वासी आगिदे मनगे इपुन्य पवित्र भूमिगे बंदी दिक्के रोमान चागिदे मन पर बिराजमान स्रिमान यदुरप्पा जी सदानन गौडा जी यहां के साउसत प्रणला जोसी जी मन पर बिराजमान सभी वरिष्ट महानुबाव और विशाल संख्या में मुझे आशिरवाद देने के लिए आये हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों कि ट्रांस्लेशन के जरूत नहीं है ना कि मुझे बताया गया कि आप मैंसे बहुत लोग दो दो तिन तिन घंटे पहले आकर के बैठे है मुझे ये भी बताया गया कि पहले ये मैदान के एक सीमा ताई की गई थी लेकिन लोग इतनी बड़ी मात्रा में आये कि सारा वहाँ से खोल देना पड़ा ये आपका प्यार ये आपके आशिरवाद इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हो आज बसंत पंचमी है आज से मौसम बदल रहा है और इतनी बड़ी भारी संख्या में आप यहां आये हैं उससे करणा टका के राज़ितिक मौसम का भी अनुभव मैं कर रहा हूँ साथियों मुर्शा विरा मटके मठादीश गुरु सिद्धा राजयोगी और गड़क के पिठासिन देवता भगवान वीर नारायन को मेरा स्रध्धा पुर्वक नमन मैं सिद्ध गंगा मठ के माध्यम से हर वंचीत पीडित और सोशित की सेवा के लिए जीवन भर समत्पित रहे परम स्रध्धे सिशी सी शुकुमार स्वामी जी को भी स्रध्धा सुमन हर्पित करता सात्यों हुबली धर्वार देश की आन बान शान तिरंगे की धर्ती है इस धर्ती ने जीवन के सभी खेत्रों में वीर बेटे वीर बेटियों को जन्म दिया है अंग्रेजों से लोहा लेने वाली कित्तुर रानी चेन्नम्बा संगोली रायन्णा जैसे देशभक्त बक्त कभी संत कनकदास छोटे व्यास कहे जाने वाले कभी कुमार व्यास कंड़ा के लेखक डियार बैंद्रे पिख्यात संगीतकार डॉक्टर गंगुबाई हंगल और पंडित भिमसेन जोसी कुमार गंदर्व का नाम देश विदेश में प्रसिद्ध है इन सभी महान विभूतियों को मैं आदर पुर्वक नमन करता हूँ भाई और बहनों धारवाड की भूमी ने बीजेपी को भी ओजस्वी नित्रुत्व दिया है करनाटर का केशरी जंगनाथ राव जोसी स्वर्गिय भाव राव देश पांडे स्वर्गिय किसन राव गोखले एम जी जर्थारगर और स्वर्गिय सी निवास्तरलाया के संगर्ष ने भाजपा को आज इस थान पर पहुंचाने में बड़ा योगदान दिया है आज इस मंच पर एक कमी स्पस्ट रुप से हम सभी को मैसूस होती है इसी धर्थी की संतान करना टका के विकास के लिए हमेशा समर्पित रहे कुशल संगर्षन करता अनंद कुमार जी अब हमारे बीच नहीं है लेकिन गरीब के लिए जो समर्पन उन्होंने दिखाया है उसके लिए वो हमेशा हमेशा हमारे दिलों में रहेंगे भाई और बहनों, ये जितने भी महान व्यक्तित्व हैं, इन सभी का एक ही लक्ष रहा है, हुबली और करनाटका का विकास हो, भारत, सामाजी, सांस्कृतिक और आर्थिक रुप से समर्थ हो, इनी भाउनाओं को शक्ती देने का अंधिरंतर प्रयास केंद्र की NDA सरकार कर रही है, विकास की पंचधारा, यानि बच्चों को पढ़ाई, युवाओं को कमाई, बुजुर्गों को दबाई, किसान को सिंचाई, और जन जन की सुनवाई, इसी विजन पर सरकार आगे बढ़ रही है, इस सिलसिले को जारी रखते हुए, थोड़ी देर पहले, पाँच हजार करोड रुपिये से अधिक के प्रोजेक्स का सिलान्यास और लोकारपन किया गया है, यह सारे प्रोजेक्स, हायर एजुकेशन, यहां की कनेक्टिविटी, गरीबों को पक्के घर, स्वच्छ इंधन के अभियान, देश की उर्जा सुरक्षा से जुड़े, हमारे संकल्प को और मजबूत करने वाले हैं, चीक जाजूर, माया कॉंडा रेलिवे लाइन से, बेडगावी, गोवा, पुने और मुंबई तक, यहां की कनेक्टिविटी ससक्त होगी, IIT और ट्रीपल IIT के नए केंपस, हुबली धारवार को देश के सबसे बड़े एजुकेशन, हम मैंसे एक बनाने वाले हैं, मा सरस्वती की पूजा के दिन, शिक्षाक्षेत्र को मजबूती देने वाले, इन कारियों के लिए, मैं यहां के नवजवानों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, जो दो पेट्रोलियम रिजर्व का लोकारपन, मैंगलूरू और पादूर में किया गया है, इम मुश्किल परिस्थितियों में, देश की उर्जा आवशक्ताओं को पूरा करेंगे। मैंने थोड़ी देर पहले, विशागा पत्निम में भी, ऐसी एक फैसिलिटी का लोकारपन किया है, साथियों, हम बर्तमान के साथ साथ, बविश्की जरुरतों के हिसाब से काम कर रहे हैं। देश के सहरों के लिए भी हम नेक्स जन्रेशन इंफा सेक्टर तयार कर रहे हैं। खुबली धारवार्ड तो स्मार्ट सीटी बनने की और अग्रसर है, आज जो सीटी गैस डिस्रिबिशन प्रजेक का लोकारपन किया गया है, उससे सहर के हजारों घ्रों के कीचन तक पाइप से गैस जाएगी। जिसमें से डिर्ड हजार कनेक्शन देने की शुरूबात हो चुकी है। इसी के साथ साथ पाँच स्री एनजी स्टेशन बन रहे हैं, जिससे ट्रैफिक से होने वाले प्रदूशन में भी कमी आएगी। साथ यो केंदर सरकार ने सहर के गरीबों के लिए पक्के घरों का भी एक बड़ा अभ्यान चला रखा है। आज वसंद पंचमी के पावन परवपर जिन बहन भाईयों का गरफ प्रवेश हुआ हैं, जिन को प्रधान मंत्री आवास योजना के तहत पक्के घर मिले हैं, ऐसे सभी मेरे परिवारों को मैं अनेक अनेक बढ़ाईया देता हूं, शुब कामना ही देता हूं। मुझे विश्वास है कि आप सभी अपना घर मिलने के बाद नई उर्जा के साथ अपने जीवन को, अपने बच्चों के भविश को उजवल बनाने में सपन होंगे। आज आप देश के गाउं और शहरों के उन डेड़ करोड लोगों में शामिल हो चुके हैं, जिनको अब तक प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट घर मिले। भाई और बहनों, शहर का गरीब हो या फिर मध्यमबर्गिये परिवार, बीते साड़े चार वर्षों में हमने निरंतर सबका साथ सबका विकास के लिए काम किया है। केंदर सरकार किस गती से काम रही है, इसका आकलन करने के लिए आप एक आकड़े को जड़ा ध्यान से सुनिये। पिछली सरकार ने अपने दस वर्षों में शहरी इलाकों के लिए कुल तेरा लाग गर्ष स्विकृत किये थे। जिसमें से सिरफ आठ लाक ही ही गर्ष पूरे कर पाये थे। जबकि NDA की सरकार ने बीते पच्पन महिने में तहत्तर लाक सेवंटी थी लेक्स शहरी आवाज शिकृत किये हैं। जिसमें से पंद्रा लाक तयार हो चुके हैं और थर्टी नाइन लेक्ट उन्तालिस लाक गरों का काम अपूर्णता की और है। इसे अगर मैं आसान सब्दों मैं समझाओं तो जिस रफ्तार से पहले की सरकार शहरों में गर बनवा रही थी अगर वही रफ्तार रहती तो 40-50 साल और लग जाते उसे इतने ही गर बनाने में जितने हमारी सरकार बना रही है। यानि जो काम वो 40-50 साल में कर सकते हैं वो हमने 55 महने में करके दिखाया है। सात्यों यहीं करना टकामाई 200 से अधिक शहरों में 5 लाक से अधिक गर बनाने की स्विक्रूति दे जा चुकी है। हुबली धारवाण में भी लगबग 11,000 गरीबों के पक के घर स्विक्रूत हो चुके हैं। जिसमें से लगबग डाई हजार की चावी आज सौपी गई है। भाई और भेनों प्रधान मंत्री आवास योजना से गरीबों के घर का सपना तो सच हो ही रहा है। मद्दमबर के घर की चिंता भी पहली बार सरकार ने की है। सरकार मद्दमबर के घरों के लिए नई केटेगरी बना कर होम लोन पर ब्याज में छूट भी दे रही है। अठारा लाख रुपिय तक की सालाना आए वाले साथियों के लिए होम लोन में छूट दी जा रही है। अगर किसी ने बीस लाख रुपिय तक का होम लोन प्रदान मंत्री आवाज योजना के तहर लिया है तो जब तक वो पूरा लोन चुकाएगा तब तक उसको पांच से छे लाख रुपिय की बचत हो नहीं ताया है। साथियों इस बजट में मद्दंबर के गड़ों से जुड़ी बचत को हमने और वस्तार दिया है। कई बार शहरों में बच्चों की पढ़ाई के लिए नोकरी के लिए स्वास के कारणों से दो घर खरी दे जाते हैं। ऐसे में सरकार ने अभियत्ताई किया है कि दूसरे घर के नोशनल किराय पर जो टैक्स लगता था वो टैक्स अब नहीं लगेगा। यानि अब बिना दूसरे घर की रेंटल इंकम पर तैक्स की चिंता किये बिना आप अपना दूसरा घर खरीद पाएंगे। इसी तरह जो लोग अपना घर बेच रहे हैं और घर बेचने के बाद अगर मानों उन्हें दो करोड से कम रुपिय मिले हैं। और ऐसे लोग अगर दो अलग-अलग छोटे घरों में वही पैसा निवेश करते हैं तो भी उन्हें आईकर से छूट दी जाएगी। साथियों मद्यम बरके मेरे भाई और बहनों के लिए और आईका एक बहुत बड़ा जरिया रेंटल इंकम भी होता है। अब सरकार ने ये भी तै किया है कि किराएं से जो आबदी हो रही है उस पर टैक्स कटोती की सीमा को अभी जे एक लाग असी हजार रुपे से बढ़ा कर दो लाग चालिस हजार रुपे कर दिया गया है। साथियों सबसे बड़ी बात तो ये कि तिहास में पहली बार पांच लाख रुपिये की टैक्सेबल इंकम को टैक्स के दायरे से बहार कर दिया गया है। इससे हुबली धारवार के करनाटरका के लाखो युवा साथियों को भी लाब होने वाला है। क्योंकि अधिकतर युवा इसी इंकम ग्रुप में आते हैं। भाई और बेनों मद्यमबर के साथ साथ और संगड़िक छेतर के मद्दूरों और किसानों के लिए भी बजएक में बहुत बड़ी योजनाय बनाई गई है। कंस्ट्रक्शन के काम से जुड़े गरों में काम करने वाले फल सब्ची बेतने वाले रिक्षा चलाने वाले ऐसे करोडों साथियों को साथ वर्ष के बाद तीन हजार रुपिय की मासिक पेंशन तैक की गई है। प्रधान मंत्री स्रम योगी मांदन योजना से जुड़ने के लिए स्रमिक साथियों को अउसतन सो रुपिय तक का मामली अउसतान हर महिने देना पड़ेगा। जितना पैसा मेरे मजदूर भाई बहन अपने पेंशन खाते में जमा कराएंगे उतना ही पैसा केंदर की सरकार भी उनके पेंशन खाते में जोड़ेगी। साथियों आपका ये प्रधान सेवक ये चौकिदार बिचौलियों को हर रास्ते से हटा रहा है। देश के गरीब को जो लाब देना है वो सीधे उनके खाते में जा रहा है। यही कारण है कि इमानदार को मोदी पर भरोसा है, वहीं जो ब्रस्त है उसी को मोदी से कष्ट है। आप देख ही रहे हैं, दिल्ली में कैसे कैसों का नंबर लग रहा है, जिनकी कमाई के बारे में बात करने से लोग डरते थे, आज कौर्ट में एजन्सियों के सवालों के सामने हाजरी लगा रहे हैं। देश विदेश में बेनामी संपत्यों का हिसाब दे रहे हैं। देश के गरीब का राशन हो, गरीब किसान की जमीन हो, या फिर देश की सुरक्सा से जुड़े सौदे हो, जिसने भी दलाली खाई है, एक एक करके उसकी बारी आ रही है। साथियों ये वो लोग हैं जिनोंने किसानों को भी नहीं छोड़ा। करनाटका के लोग तो इसके बुक्त भोगी हैं। चुनाव से पहले करज माफी के बड़े बड़े बाइदे किये गए थे। उसका क्या हुआ। कितने लोगों का करज माफ हुआ। साथियों व्यादा किया था। फोर्टी त्री लैग 45 लाग किसानों की करज माफी का और अभी तक माफी हुई सेरफ 2021 किसानों की। यहीं इनकी सच्चाई है यहीं इनकी करज माफी कुछा शच है। भाई और भेनों इसलोग दसकों से यही खेल खेलते आ रहे हैं। ये वोट के लिए करज माफी की दस वर्षिय योजना लेकर आते हैं लोगों को जूट बोलते हैं और असल में करज माफी होती हैं सो में से मुश्किल से पचीस या तीस किसानों की उसमें भी अधिकतर तो कुछ सो रुपिय मिलते हिए और बाकी बिचलियों की जेब में चले जाते हैं खाधियों इस थित्री को बढ़ला जाना आवशक था इसलिए आपका ही प्रदान सेवक देश के लगभग बारा करोर किसान परिवारों की सीधी मदद करने वाली योजना लेकर के आया है इस योजना का लाप हर सो में से लगभग नब्वे किसानों को मिलना तय है ऐसे किसान परिवार जिनके पास पांच एकर से कम जमीन है उनको हर वर्ष 6,000 रुपिये के इंदर सरकार सीधे बैंक खाते में देगी ये पैसा दो-दो हजार की तीन किस्तों में खाते में जाएगा साथ क्यों ये जो पी-एम किसान योजना है इसकी तुलना अगर कॉंगेश की दस वार्षिय कर्ज मापी स्किम से करे तो आपको नीती और नियत में अंतरस्पष्टर जराएगा पी-एम किसान योजना कोई वन टाइम योजना नहीं है बलकि हर साल इसका लाब मिलने वाला है यानि कॉंग्रेश दस वर्ष बार पच्चास साथ हजार करोड की कर्जमा भी ले करके आती ही लेकिन पी-एम किसान से अभी की स्तिति के हिसाब से ही दस वर्ष में साड़े साथ लाग करोड रुपिय किसानों तक पहुंचने वाले साड़े साथ लाग करोड रुपिय भाई और बेनों इनकी नियत ना तो किसान का हित करने की है और ना ही नवजवान का हित करने की है ये तो सिर्फ अपने स्वार्थ की सोचते हैं तभी यहाँ दमासान मचा हुआ है ऐसा कोई दिन नहीं है जब यहाँ की सरकार का नाटक देश न देखता हो सब अपनी अपनी कूर्सी बचाने में जुटे हुए हैं सत्ता की मलाई के लिए विदायक होटलों में लडाई जगड़े कर रहे हैं सरफोड रहे हैं कॉंस की कॉंग्रेस के भीतर अनेक नेता अपने प्रभूत्व की लडाई में जुटे हैं साथियों सबका पंचिम बैग यहां के मुख्यमंत्री है आए दिन मुख्यमंत्री को धमकिया मिलती रहती है मुख्यमंत्री की पूरी उर्जा दिन राध कॉंग्रेस ने उनके बड़े बड़े नेताओं से कूर्शी बचाने में लगी रहती है वो सारवजनिक तौर पर अपनी मजबूरी का रोना रोते रहते हैं ऐसी मजबूर सरकार इतना मजबूर मुख्यमंत्री जिसे हर कोई चुनोती दे रहा है सरकार का इंचाज कौन है इसको लेकर पी भ्रह्म है भाई और बहनों करना टका का ये मजबूर मॉडल ये मॉडल वो देश पर भी थोपना चाहते है एक ऐसा मजबूर मॉडल जहां सरकार का मुख्यमंत्री कौन में रोता रहे फैसले नामदार के महलों में होते रहे मलाई पर हाथा पाई होती रहे और दुनिया देश पर हंसती रहे यही मॉडल ये देश पर थोपना चाहते है साथियों नया भारत मजबूरी का नहीं मजबूती का मॉडल चाहता है आपका एक एक वोड तै करेगा कि बे इमान रहेगा या फिर इमान विकास बात चलेगा या वहुश बात पोजिटिविटी चलेगी या नेगेटिविटी क्लेरिटी चाहिए या कन्फ्यूजन इनी कुछ सवालों का जबाब बविश के भारत के मुल्यों को तै करने वाला धारवार के पेड़े जितनी मिठास आपके जीवन में हमेशा रहे ऐसी ही कामरा के साथ एक बार फिर आप सभी को विकास के तमाम प्रोजेस के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद